आपको पानी का जबरदस्त ध्यान रखना चाहिए क्यूंकि ये 72 प्रतिशत है और इसमें जबरदस्त यादाश्त है जैसे ही ये नल में आता है अगर आप उसे लेकर पी लें तो ये आपके सिस्टम में जहर की तरह काम करेगा हवा पर असर पड़ता है सिर्फ आवाजों, एरादों और भावनाओं से हर दिन शरीर पर कुछ दूप पढ़ने दें क्यूंकि दूप आज भी शुद्ध है प्रणाम सद्गुरू, मैंने आपको कहते सुना है कि शरीर का सत्तर प्रतिशत पानी है और अगर हम उर्जावान पानी पीएं तो हम शरीर और मन पर पकड़ बना सकते हैं क्या ये हमारे द्वारा ली गई हवा और भूजन के मामले में भी सच है? क्यूंकि शहरों में हमें प्रदूशित हवा में रहना पड़ता है और हमारी कमपनियों में एर कंडिशन कमरे होते हैं तो क्या आप भूच शुद्धी प्रक्रिया को विस्तार से समझा सकते हैं? अगर आप अपनी कमपनी को कहें कि मैं एर कंडिशनर के बिना काम करने के लिए तैयार हूँ तो वो बहुत खुश होंगे इससे उनका बहुत पैसा बचेगा है ना? और ये आपके लिए कई तरीकों से अच्छा होगा लेकिन लेकिन ये शहर अभी वैसी स्थिती में नहीं है यहां अगर आप खिड़की खोलेंगे तो हवा नहीं आएगी धुआ आएगा, बद्बू आएगी, मिट्टी आएगी तो ये अच्छा है, आराम दायक है लेकिन आपको यहां 24 घंटे नहीं बैठना है, बस काम करना है आप जब भी हो सके, सैर कर सकते हैं और वैसे भी 72 प्रतिशद पानी है 12 प्रतिशद पृत्वी है, सिर्फ 6 प्रतिशद हवा है वो 6 प्रतिशद हवा, पूरी सांसों में नहीं है जो 6 प्रतिशद हवा यहां है, उसमें सिर्फ एक प्रतिशद से कम आपकी सांसों में है बाकी बस मौझूद है, कुछ लोगों के दिमाग में जमी होती है वरना शरीर की हर कोशिका में हवा होती है तो हवा का मतलब सिर्फ सांसे नहीं है 6 प्रतिशद हवा शरीर की हर कोशिका में है बस उसे दिमाग से थोड़ा हटा लें तो अच्छा होगा फेफडों, हृदय और मास्पेशियों में होना अच्छा है वो अच्छे से काम करते हैं अगर ओक्सिजन है तो अगर ओक्सिजन की कमी हो तो मास पेशियां सक्त हो जाते हैं क्योंकि इन्हें हवा की जरूरत है वरना ये काम नहीं करेंगी तो पानी 72 प्रतिशत है इसलिए सबसे ज्यादा ध्यान पानी का रखना चाहिए क्योंकि ये 72 प्रतिशत है अगर आप परीक्षा देने जाते हैं मान लीजिए आप भौतिकी की परीक्षा देने जाते हैं आपको पानी, पृत्वी बगएरा पढ़ना है लेकिन सिर्फ पानी के विशे के लिए 72 मार्क हैं तो आप स्वभाविक रूप से उसे पढ़ने के लिए ज्यादा समय देंगे है ना? पानी को पढ़ेंगे? हाँ या ना? हवा सिर्फ 6 प्रतिशत है आप शायद ना पढ़ें क्यूंकि आप 94 पाकर खोश है पानी आपको पढ़ना चाहिए क्यूंकि ये 72 प्रतिशत है आपको पानी का जबरदस्थ ध्यान रखना चाहिए क्यूंकि ये 72 प्रतिशत है और इसमें जबरदस्थ यादाश्ट है अगर मैं इसे खोलूं या बिना खोले भी अगर इससे कुछ कहूं तो ये याद रखता है इस दिशा में कई प्रयोग हो चुके हैं तो अगर आप इस पानी को इसके स्त्रोट से लें और अपने घर तक पंप करें मान लीजिए ये पचास मोडों से गुज़रा और इसे बलपूरवक पंप किया गया एक निश्चित ताकत लगा कर जो स्वभाविक रूप से होता है और आप बारवी मनजल पर रहते हैं तो और जोर लगाया गया कहा जाता है कि अगर ये 50 मोडों से गुजरता है तो 60 प्रतिशत पानी जहर बन गया है जैसे ही ये नल में आता है अगर आप उसे लेकर पी लें तो ये जहर की तरह काम करेगा आपके सिस्टम में आगर आप इसे लेकर कुछ देर पकड़ें तो ये फिर से ठीक हो जाएगा क्यूंकि जहर रासायनिक नहीं है ये आणविक है आणुओं में बदलाव होते हैं कोई रासायनिक बदलाव नहीं होते हैं इसलिए पारंपरिक रूप से आपकी दादी ने हमेशा कहा था कि हमेशा पानी को भरो और पूरी रात घर पर रखो एक साफ बरतन में जिस पर विभूती और कुंकुम लगा हो और एक फूल रखा हो हाँ या ना पारंपरिक घरों में कल सुबह ही उसे पिएं जैसे ही वो हर तरह की यादें होती हैं बहुत ज्यादा पारंपरिक घरों में लोग हर दिन पानी के बरतन की पूजा करते हैं हां और पानी के आते ही उसे कभी न पिएं उसे रखें उसे काफी समय दें ताकि वो खुद को ठीक करें एकठी की गई बकवास को छोड़ दें ताकि वो पासिंग मार्क से ज्यादा अगली चीज है भोजन क्योंकि ये पृत्वी है 12 प्रतिशद ये भी काफी है है तो आप में भोजन कैसे जाता है किसके हाथों से आपके पास आता है आप उसे कैसे खाते हैं आप उसे कैसे जुडते हैं ये सभी चीजें महत्वपूर्ण है सिर्फ एक प्रतिशद या उससे कम सांसे हैं बाकी कई अलग-अलग तरीकों से होती है और ये महत्वपूर्ण है विशेश रूप से अगर आपके बच्चे हैं तो कम से कम महीने में एक बार उन्हें कहीं बाहर ले जाएं फालतू सिनिमा में नहीं वहां हर किसी की बकवास हवा में सांस लेनी पड़ेगी हवा पर असर पड़ता है सिर्फ आवाजूं और एरादूं और भावनाओं से वो सारी बकवास जो स्क्रीन पर चलती है और सारी बकवास जो इनसानी मन में चलती है हिंसा सेक्स लालच वगयरा वगयरा ये उस हौल की थोड़ी सी हवा को पर दस तरीके से प्रभावित करती, तो उन्हें सिनेमा ले जाने से अच्छा है, उन्हें नदी पर ले जाएं, उन्हें तैरना सिखाएं, पहाड पर चढ़ें, पहाड कहां है सद्गुरू, हिमाले बहुत दूर है, आपके बच्चे के लिए एक छोटी पहाडी भी बहुत है, हाँ, एक छोटी चट्टान भी, बस उस पर चढ़कर बैठें, बच्चे उसका बहुत आनंद लेंगे, वो तंदरुस्थ बनेंगे, आप तंदरुस्थ बनेंगे, और सबसे बढ़कर आपका शरीर और मन अलग तरीके से काम करेंगे, और इससे भी बढ़कर आप स्रिष्टा की स्रिष्टी से जुड़ेंगे जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है, उस बकवास से नहीं जो आपने बनाई है, हाँ वो अभी आरामदाएक है, पर वो सब कुछ नहीं है, तो रेस्टरॉन जाने के बजाए, सिनिमा जाने के बजाए, ऐसी किसी और जगए जाने के बजाए, कम से कम महीने में एक बार, इसमें कुछ खर्च नहीं होता, हाँ, कुछ खर्च नहीं होता, आप अपना भोजन वहाँ लेज जा सकते हैं, और वहाँ खा सकते हैं, वैसे भी आपको खाना है, आपको उस पर पैसा खर्चने की ज़रूरत नहीं है, इससे भी अच्छा होगा, अगर आप बस और कार पर भी पैसे खर्च नहीं करना चाहते तो आप सभी साइकल चलाएं बस हैदरबाद से तीन या पांच किलो मीटर दूर एक पहाड पर बैठें वहाँ पर समय बताएं सूरज को महसूस करें ये बहुत जरूरी है आपको कुछ धूप, हवा और अच्छा पानी मिले ऐसा करके आप भूच शुद्धी कर रहें एक बहुत ही प्राकृतिक तरीके से ये परम भूच शुद्धी नहीं है लेकिन आप कुछ भूच शुद्धी कर रहें मैं यही कह रहा था अगर आप भोजन, पानी का ध्यान रखें हवा अमेशा आपके नियंतरन में नहीं होती क्यूंकि आप शहर में रहते हैं पानी और भोजन का आप ध्यान रख सकते हैं और आपके अंदर किस तरह की अगनी जलती है उसका भी आप ध्यान रख सकते हैं धूप शुद्ध नहीं होई है, है ना रोज कुछ देर धूप में रहें, प्लीज हर दिन शरीर पर कुछ धूप पढ़ने दें क्यूंकि धूप आज भी शुद्ध है, है ना सो भागे से उसे कोई भी दूशित नहीं कर सकता और आपके अंदर किस तरह की अगनी जलती है, क्या ये लालच की अगनी है, नफरत की अगनी है, नाराजगी की अगनी है, क्रोध की अगनी है, प्रेम की अगनी है, करुणा की अगनी है आपके भीदर कैसी अगनी जलती है आप उसका ध्यान रखिए फिर आप अपनी भौतेक और मानसे खुशाली की चिंता मत कीजिए उसका ध्यान रखा जाएगा